नमस्कार दोस्तों, पहले भाग में आपने एकांकी का पठन देखा, वाचन देखा। इस वीडियो में हम इसका अर्थ विस्तार से देखेंगे। तो इस पाठ के लेखक Mangal Saxena जी ने प्रस्तुत एकांकी में शांति प्रियता, बड़ों का आदर, छोटों से प्यार, बुरी आदतों को त्यागने के लिए प्रोत्साहित किया है। तो यह जो नाटिका एकांकी उन्होंने लिखी है, इसका उद्देश्य है कि बच्चों को अच्छी आदतें लग जाएं, वे शांति प्रिय बने, वे बड़ों का आदर करें, छोटों से प्यार करें और बुरी आदतों को छोड़ दे। अब देखिए कि इसमें अलग-अलग प्रकार के पात्र हैं। एकांकी है तो एकांकी में पात्र होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं। यहाँ पर कुछ बच्चे हैं, यह एकांकी कर रहे हैं, नाटिका कर रहे हैं और इस माध्यम से हम सभी को कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो सभी प्रकार के जो बच्चे हैं यहाँ पर है और इनकी आयु, आयु अर्थात उनकी उम्र भी लगभग यहाँ पर दी जा चुकी है। समय कब का है ये इस नाटिका के लिए? अर्धरात्रि का। अर्धरात्रि मतलब मिडनाइट, और स्थान बादलों के देश में, बादलों का देश, ऐसी कल्पना की गई है। तो देखिए कि यहाँ पर रात रानी है और उसके हाथ में हथौड़ी है कि जज साहब, आपने कोर्ट देखा होगा तो कोर्ट में क्या करते हैं जज साहब? ऐसे हथौड़ी से पीटते हैं। जब लोग जो शोर करते हैं तब ऐसा किया जाता है। तो यहाँ पर नींद परी नाम की एक परी भी है जिसके दो पंख है और उसके दोनों ओर एक एक तारे भी हम हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। उनके हाथों में तारे की झंडी है और उसकी पोशाक का भी वर्णन यहाँ पर किया हुआ है। नींद परी की पोशाक कैसी है? हल्की नीली पोशाक है, ढीली ढाले भावों वाला लंबा चोंगा पहने खड़ी है। चोंगा मतलब जो देखिए आप उसका वेश देखिए तब आपको समझ में आ जाएगा। वही पांच बच्चे भी एक बेंच पर उनिंदे से बैठे हुए हैं, मतलब वो कुछ ऊँघ रहे हैं, कुछ ऐसे जमाई दे रही है, दे रहे हैं कुछ बच्चे, और सुनील अलग कुर्सी पे बैठा हुआ है। देखिए यहाँ पर आपको आ, सभी दिख रहे हैं। यहाँ पर ये नींद परी है, ये चोंगा, लंबा चोंगा आपको दिखाई दे रहा है। दो तारे बाजू में खड़े हुए हैं, उनके हाथों में तारे हैं। ये नाटिका चल रही है। और यहाँ पर है रात रानी। रात रानी के टेबल पर जो है हथौड़ा है, ये जज बनी हुई है और यहाँ पर दो बच्चियां पंखे जल रही है और उनिंदे से बैठे हुए कुछ बच्चे देखिए और कुछ जमाई भी दे रहे हैं। यहाँ पर आपको Chanda mama भी दिख रहे हैं। इस प्रकार से ये नाटिका एकांकी चल रही है। और पर्दा उठता है, आपने देखा होगा नाटिका में या कोई फिल्म शुरू होती है, नाटक शुरू होता है तो पर्दा उठता है। यहाँ पर आप पर्दे का चित्र देख सकते हैं। और नींद परी यहाँ पर जो है रोने वाले बच्चों को विशेषकर अनिल को खड़े होने के लिए कहती है और वो डांटती है उन्हें और कहती है कि तुम क्यों रो, रो, रो रहे हो। तो अनिल और जोर जोर से रोने लग जाता है। तो उसके साथ साथ जो दूसरे जो बच्चे होते हैं वो भी रोने लग जाते हैं।
आखिरकार रात रानी को चुप रहने के लिए बच्चों को कहा जाता है। और वो नींद परी को भी कहती है कि इन बच्चों को शांत बिठाओ और हमें आगे वाली कार्यवाही शुरू करनी है। मतलब कार्यवाही मतलब एक्शन, जो भी काम आगे करना होता है वो शुरू करना है। तो नींद परी फिर सबकी शिकायत करने लग जाती है और कहती है कि सुनील जो है वो घर में चाय की कप प्लेटें तोड़कर और अपनी माँ से पीट कर सोया था। रात रानी कहती है कि अगर ऐसी बात है तो सुनील से कहती है कि इन्हें अपराध के अनुसार दंड दिया जाएगा, है ना। कोई अपराध करता है तो उसको दंड मिल जाता है और तुम्हें सफाई देनी होगी। मतलब सफाई देनी होगी मतलब क्या किया, क्या हुआ था, यह सब बताना पड़ेगा। तो नींद परी कहती है बाद में कि यह अपनी माँ का कहना नहीं मानता। क्या है, कौन कौन से आरोप है सुनील पर? कि वो अपनी माँ का कहना नहीं मानता, खाने के समय खाना नहीं खाता, माँ कहती रहती है अरे खाना खाओ, नहीं खाता, खेलने के समय खेलता नहीं रहता है, कहीं भी कुछ करता रहता है, पढ़ने के समय पढ़ता नहीं, कोई काम समय पर नहीं करता है। देखिए सुनील के बारे में इतना कुछ नींद परी ने कहा है। तो रात रानी कहती है जवाब दो सुनील। तो सुनील क्या होता है, भोलेपन से कहता है कि अच्छे बच्चे बड़ों को जवाब नहीं देते, इसलिए मैं जवाब नहीं दूंगा। नींद परी देख कहती है यह बड़ों को तू कहता है। देखिए एक बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि बड़ों को तू कह के नहीं बोलना या नहीं पुकारना चाहिए, उन्हें आप कहना चाहिए। अगर हमसे बड़ा है तो आप कहना चाहिए, अगर अपने बराबर है तो तुम कहना चाहिए, अगर अपने से छोटा है तो उसे तू कह सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये अच्छी आदतें हमें सीखनी चाहिए। तो नींद परी क्या कह रही है कि सुनील जो है यह दूसरों को, दूसरों का आदर नहीं करता, दूसरों को पीटता भी है। सुनील क्या कहता है, अच्छा मैंने आपको तू कहा क्या, मैंने आपको पीटा क्या, यह तो झूठ मूठ कहती है, मैंने कभी तो पीटा नहीं किसी को, मैंने तू नहीं कहा, तो ये तो झूठ मूठ का कह रही है नींद परी। ऐसे वह सुनील कह रहा है। तो रात रानी कहती है कि कहती है कहा है, तो रात रानी क्या कहती है कि तुमने कहती है कहा है। देखिए यहाँ पर है और हैं दोनों में अंतर दिखाई दे रहा है। यह कहती है और यह कहती हैं, अगर बड़े है तो हैं पर अनुस्वार आता है। इस है का अर्थ होता है ए आर ई आर, जो अंग्रेजी वाला है, और ये जो बिना अनुस्वार जो बिंदी के होता है उसे कहते हैं है, और उसका उच्चारण है है, और इसे अंग्रेजी में कहते हैं इज, आई एस इज. ठीक है, ये हमें जान लेना चाहिए। और जब बड़ों को हम पुकारते हैं तो हैं, यह आदरवाचक होता है। ठीक है, तो गुस्से से रात रानी फिर कहती है कि तुम बड़ों का मजाक उड़ाते हो, उन्हें ठीक से बोलते नहीं हो। तो ये अच्छी आदतें हमें सीखनी चाहिए। हम तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा देंगे। तभी अनिल रो पड़ता है। सब बच्चे चौंक कर उधर देखते हैं कि अनिल क्यों रो रहा है, और सभी गला फाड़ कर रो पड़ते। गला फाड़ कर रोना मतलब जोर जोर से रोना। क्यों रोते हो? रात रानी चिल्ला कर कहते चुप रहो, क्या क्या चल रहा है ये रोना धोना।
और रात रानी गुस्से से कांपने लगती है, उसे बहुत गुस्सा आता है। इस चित्र में आप देख सकते हैं रात रानी को, उसका किस प्रकार से वह आग बबूला हो चुकी है और वह गुस्से से लाल हो चुकी तो अनिल कहता है, सुनील भैया को कड़ी सजा मत दो, कठोर सजा मत दो, कड़ी अर्थात कठोर सजा मत दो। रोने लगता है, उसके साथ सब रोने लगते हैं। रात रानी कहती है अच्छा अच्छा कड़ी सजा नहीं देंगे, चुप तो हो जाओ। अनिल तुम सबसे अधिक रोते हो, क्यों रोते हो? इस प्रकार से रात रानी कह रही है। अनिल कहता है रोने से खाने को लड्डू मिलते हैं, सब हंस पड़ते। देखिए फिर से हँसी मजाक का वातावरण बन जाता है। रात रानी कहती है हम तुम्हारी माँ को कहेंगी कि रोने पर तुम्हें डांटा करे, तुम्हारी बात न माना करे, तब लड्डू मिलते हैं इसलिए रोते हो, ये अच्छी बात नहीं है, तो मैं माँ से तुम्हारी शिकायत करूँगी। अनिल कहता है तब तब मैं और जोर जोर से रोऊँगा। ऐसा छोटा बच्चा है, रोने से कुछ नहीं होता है, हमें अच्छी आदतें सीखनी चाहिए। सुनील कहता है रोने से हमको बताशे मिलते हैं, बताशे नाम का एक पदार्थ होता है, सफेद होता है, जो मीठा होता है, इसलिए हम रोते हैं, सुनील कहता है। तो रात रानी कहती है यह बुरी बात है, हमेशा तुम्हें रोने पर बताशे नहीं मिलेंगे। तो सुनील रुआसा हो जाता है, रुआसा मतलब रोने जैसा हो जाता है उसका मुँह, उसका चेहरा। क्षमा करे, क्षमा माँगता है वो, और वो कहता है कि मैं अब कभी शैतानी नहीं करूँगा, शरारत नहीं करूँगा। तो अनिल भी कहता है हम कभी नहीं रोएँगे, इन्हें सजा मत दे। सब रिक्वेस्ट करते हैं, विनती करते हैं कि हम रोएँगे नहीं, लेकिन सुनील भैया को सजा मत दीजिए। तो रात रानी हथौड़ी पीट कर कहती है कि ठीक है ठीक है, शांति शांति, शोर मत करो। इतने में Chanda mama भी वहाँ पे आ जाते हैं और नींद परी और रात रानी Chanda mama को देखकर खड़े हो जाती है। सब खड़े हो जाते हैं, सब बच्चे खुशी से तालियाँ पीट कर कहते हैं Chanda mama आ गए, Chanda mama आ गए। उनको जय हिंद भी कहते हैं, क्योंकि उनको यकीन है कि Chanda mama उनकी समस्याएँ सुलझाएँगे। Chanda mama भी आते हैं और कहते हैं कि मेरे प्यारे बच्चों जय हिंद। और रात रानी से कहते हैं कि तुम बच्चों पर अन्याय कर रही हो। तो रात रानी डरती है, तो मामा कैसे कहती है कि कैसा अन्याय? Chanda mama कहता है एक व्यक्ति में अगर गुण अधिक हो और बुरी आदतें कम हो तो उसे क्षमा कर दिया जाता है। कि सब में कुछ न कुछ गुण और दोष होते ही रहते हैं, लेकिन गुण अधिक है और दोष बहुत ही कम है, हल्के से कभी कभार हो जाते हैं, तो उन्हें क्षमा करनी चाहिए, ऐसे Chanda mama कह रहे हैं। लेकिन रात रानी क्रोध से, उसको गुस्सा आता है, क्रोध से कहती है नींद परी तुमने हमें इनके गुण तो नहीं बताए, क्यों? तुमने तो इनके गुण बताने चाहिए थे, आपने नहीं बताए, तो मुझे ऐसा लगा कि सचमुच ये बच्चे दोषी हैं। Chanda mama कहते हैं फिर यही तो बुरी बात है कि किसी की अगर बुराई के साथ-साथ अगर उसकी अच्छाई को भी अगर हम ढूंढे तो हमें मालूम पड़ जाता है और सब में अच्छाई होती है। तो ये सुनील जो है, ये भी क्या करता है, छोटे बच्चों को कभी नहीं पीटता, उन्हें प्यार करता है, उनको उनकी मदद करता है। और ये बच्चे जो है ना, ये अपने से बड़ों का कहना भी मानते हैं, उन्हें प्यार करते हैं, उनका आदर करते हैं और आपस में कभी नहीं झगड़ते। ये एकता के साथ एक रहते हैं। रात रानी को तब असलियत मालूम पड़ जाती है और वो कहती है, सचमुच इनके ये गुण तो मैं अभी अभी देख चुकी हूँ, अभी अभी मैंने देखा। एक रोया तो वो दूसरा रो रहा है और कह रहे हैं कि अनिल को सुनील को माफ कर दिया जाए, सुनील को माफ किया जाए। इस प्रकार से एक दूसरे की पैरवी भी कर रहे हैं, एक दूसरे को सम्मान कर रहे हैं, एक दूसरे की मदद भी कर रहे हैं, सपोर्ट भी कर रहे हैं, अच्छी बातों के लिए सपोर्ट कर रहे हैं। नींद परी कहती है फिर रात रानी ऐसे गुण वाले बच्चों को तो हमारे यहाँ सजा नहीं दी जाती। सब बच्चे फिर प्रतिज्ञा करते हैं कि हम छोटी बड़ी सभी बुरी आदतें छोड़ देंगे और अच्छे राहों पर चलेंगे, अच्छी बातें सीखेंगे। तो रात रानी कहती है ठीक है, सबको क्षमा किया जाता है। तो सब बच्चे खुशी से Chanda mama ki jai, Chanda mama ki jai जय जयकार करने लगते हैं और उन्हें धन्यवाद कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने इस पाठ में एकांकी के माध्यम से अच्छी आदतों को हमने ग्रहण करना चाहिए, स्वीकारना चाहिए और बुरी आदतें त्यागनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए। यह हमें इससे संदेश मिलता है, इस पाठ से मैसेज मिलता है। आशा करता हूं कि यह पाठ आपके समझ में आया होगा। धन्यवाद।